हेलो फ्रेंड, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में कुछ फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों पर वीडियो अपलोड करते रहते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई वैकेंसियों के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की पोस्ट निकली हुई है, इनके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लें तो pharmacist having diploma in Ayurvedic pharmacy, homeopathic pharmacy और यूनानी फार्मेसी से आपके पास में डिप्लोमा होना मैंडेटरी है, जो कि एक रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। उसके बाद में एज लिमिट की बात कर लें तो 21 से 45 एज लिमिट आपकी होना यहाँ पर कंपलसरी है। इस रेंज के बीच में आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। जॉब रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात कर लें तो यहाँ पर ये बताया गया है कि provide first aid, first aid provide कराने के लिए यहाँ पर फार्मासिस्ट को अपॉइंट किया जा रहा है and other medical sub aid like administration of medication as per doctor order. Doctor के ऑर्डर पर फर्स्ट एड के साथ साथ जो भी मेडिकेशंस है वो भी आपको पेशेंट तक प्रोवाइड करानी होंगी। ये यहाँ पर वर्किंग रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ रहने वाली हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात कर लें तो आप यहाँ पर रीड कर लीजिएगा, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी हम बता देंगे किस तरीके से आपको डाउनलोड करना है और इस पेज की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएगी। जैसे ही आप इस पेज को लिंक पर क्लिक करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाने के बाद एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके इस पेज को ओपन कर लोगे। यहाँ सारे रूल्स रेगुलेशन को पढ़ते हुए जब आप नीचे की तरफ आओगे, जब आप नीचे की तरफ आओगे तो आपको लिखा मिलेगा application form and more information. इस पर क्लिक करेंगे, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। चलो उसको देख लेते हैं और उसी के जरिए जानने की कोशिश करते हैं किस तरीके से ये वैकेंसी रहने वाली है और किस तरीके से आपको इनके लिए अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसको प्रॉपर तरीके से रीड कर लीजिएगा, चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। इसमें सारी चीज़ें दी हुई हैं, इसमें सब कुछ ये बताया गया है कि किस तरीके से ये वैकेंसी रहने वाली है और किस तरीके की। देखो यहाँ पर para paramedical staff, paramedical staff के लिए बताया गया है फार्मासिस्ट हैविंग डिप्लोमा, ये यहाँ पर ये सैलरी भी यहाँ मेंशन की हुई है। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो देखो सबसे पहले तो ये बताया है कि आपको किस तरीके से अप्लाई करना होगा। इस थर्ड पैराग्राफ में देखो एलिजिबल कैंडिडेट, जो एलिजिबल कैंडिडेट हैं उनको सबमिट करना है एप्लीकेशन फॉर्म। एप्लीकेशन फॉर्म इसके लास्ट पेज पर दिया हुआ है। देखो ये दो पेज का एप्लीकेशन फॉर्म, एक पेज और दो पेज का एप्लीकेशन फॉर्म आपको प्रॉपर तरीके से फिलअप करने के बाद में, कंप्लीट करने के बाद में ऑफिस में आपको सबमिट करना होगा दिए हुए ये, और ये ऑफिस का एड्रेस यहाँ दिया हुआ है और ये कब तक करना है ये भी दिया हुआ है, पाँच फरवरी तक ये आपको जमा करना है। रिलीवेंट डॉक्यूमेंट के साथ में ये फॉर्म आपको जमा करना होगा। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो भी यहाँ मेंशन किया हुआ है। Documents to be attached with the online application form, तो ये एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में ये डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं जो यहाँ पर मेंशन किए हुए हैं। इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है उसके लिए ये पैराग्राफ आप रीड कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा किस तरीके से इसका सिलेक्शन होने वाला है। यहाँ पर जो क्वालिफिकेशंस हैं उनको कुछ रेंज में, कुछ मार्क्स में यहाँ डिवाइड कर दिया गया है। देखो ये secondary ten, higher secondary fifteen, graduation twenty five, post graduation thirteen, ये सारी चीज़ें। तो अगर आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आपके पास में diploma in pharmacy of Ayurvedic, homeopathy, Unani है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं है तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो कैंडिडेट के पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आप इस वैकेंसी के लिए ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई भी क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको जल्दी ही मिल जाएगा।